नमस्कार स्वागत है आपका इस बुलिटिन में मैं हूँ आपके साथ मेनका चौतरी शुरुवात करते हैं कन्नौच कांट की खबर के साथ जिसमें एक नया मोड आ गया है जहां नाभालिक ने मजिस्ट्रेट के सामने रेप का आरोप लगा दिया तो वहीं पूरे मामले में पहले दिन सही संदिक्द भूमिका में रही पीड़िता की बुआ पर भी शिकंजा कस्ता जा रहा है हलांकि इन सबसे अलग समाजवादी पार्टी से आरोपी नवाब के कनेक्शन पर सियासत भी खूब हो रही है और इसी पर आपको ये रिपॉर्ट दिखाते हैं कन्योज रेपकांड का बिगड़ेल नवाब सलाखों के पीछे है कभी सपा के बिगड़ेल नवाब रहे आरोपी पर सियासत हो रही है और अब उसी नवाब सिंग यादव की मुश्किले बढ़ चुकी है पुलिस ने आरोपी के खलाफ रेप की धारा में केस दर्ज किया है इससे पहले मजिस्ट्रेट के सामने पीडिता ने अपने साथ रेप की बात कभूली जिसके बाद पुलिस ने आरोपी के खलाफ रेप की धारा जोड़ी है और अब DNA टेस्ट भी होगा जिसमें उसने दुश्करम की बात कही है जिसमें विविचना में दुश्करम की धारा बढ़ाए जाएगी उधर पुलिस ने पीडिता की बुवा के खलाब भी पॉक्सो एक्ट में धारा जोड़ी है पीडिता की माने बुवा के खलाब भी शिकायत की थी पुलिस ने बुवा को जाच के लिए बुलाया था हालाकि वो जाच के लिए नहीं पहुची जिसके बाद पुलिस ने एक्शन लिया है आरोपी नवाव यादब समाजबादी पार्टी का नेता रहा है तो ऐसे में सियासत भी जबरदस्त हो रही है बीजबी एक्लेश यादब को घिलते हुए समाजबादी पार्टी को अपराधियों की पार्टी करार दे रही है तो बचाओ में सपा के नेता भी पलटबार कर रहे है समाजबादी पार्टी और सभी प्रकार के अपराधों का होना ये दोनों ये पार्टी के कारकरता और अपराध ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं इन से इस राज की जंता रचा करें भगवान रचा करें और ये लोग पहले आत्ममन्थन और आत्म चिन्तन करें आपने आपको अलग करने से बच जाएंगे क्या जो जग जाहिर है कि उनी के नेता है उनी के प्त्निदीर रहे हैंनी के पार्टी के हैं केशव प्रशाद मौरे आजी बेरोजगार व्यक्ति हैं विभाग मिला हुआ है डिप्टी सेम का पद मिला है काम कोई योगी जी ने दिया नहीं है इसलिए उल यलूल बोलते रहते हैं वो खुद अपराधिक प्रवक्ति के आदमी हैं उन पर 18-18 मुगद में थे सरकार में आ गए तुन्हें बातिस ले लिया कोई कोट ने तुन्हें बरी किया ने किसी अदलत से तो निर्दोस थाबित हुए ने इस तक कि मानसिक्ता के लोग काम नहीं करते केवाल इसी तरह के उल्टे सिदे बयान देते आयोध्या के बाद कन्योज रेपकांड में समाजबादी पार्टी के निता का नाप और डिने टेस्ट की मांग पर पहले भी सियासत हुई और अब भी हो रही है लेकिन इन साफ की आस में पीडिक परिवार है जिसकी सरकार से गुहार है जिस तरह अयोध्या में मोईद के क्लाफ एक्षन हुआ कुछ उसी तरह कन्योज में भी दरकार है विर रिपोर्ट न्यूज एटी